खबर मऊ के थाना सराय लखनसी अंतर्गत उमा भावनाथपुर से है, जहां काली कंबल वाले ढोंगी बाबा की पोल खुली है। आपको बता दें कि बाबा कई असाध्य रोगों का इलाज करने का दावा करता था, जिसके चलते बाबा कैंप के अंदर भारी भरकम रकम लोगों से वसूला करता था, लेकिन पुलिस को आता देख बाबा मौके से फरार हो निकला।
सूचना मिला था कि संगीता है जिसकी आयु पच्चीस साल के करीब है। पति से विवाद हुआ और उसको जैसे देखने से लग रहा है कि डंडे से मार करके उसकी हत्या हुई है।
क्या पति जी जी।
आरोप पति पे ही है क्योंकि इसी घर में इसकी छोटी बहन भी ब्याही हुई है सविता।
हम्म,
उसके कथनानुसार यह है कि पति पत्नी के बीच का विवाद था और उसी में हाथापाई से ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई है कि एक की दुखद घटना हो गई है।
हम्म। सर घटना कैसी किस चीज़ से मारा था वो आप और पति?
अभी तक तो क्लियर नहीं है बट जैसे तहरीर आ जाती है उसी हिसाब से हम बताने की स्थिति में आएंगे।
क्या पति गिरफ्तार हुआ है सर?
अभी नहीं।
Thank you.
Meerut में आम आदमी पार्टी को बड़ा झटका लगा है। आम आदमी पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष जोगेंद्र सिंह ने आम आदमी पार्टी को छोड़कर बीएसपी का दामन थामने के बाद जेल में बंद दिल्ली के मुख्यमंत्री पर गंभीर आरोप भी लगा दिए हैं। जोगेंद्र सिंह पूर्व आर्मी अफसर भी रह चुके हैं और उन्होंने शास्त्री नगर स्थित पार्टी कार्यालय पर बिजनौर से बीएसपी प्रत्याशी विजेंद्र सिंह के नेतृत्व में दर्जनों कार्यकर्ताओं के साथ बीएसपी पार्टी ज्वाइन की है।
देखो, महसूस तो बढ़िया है, बसपा तो बसपा ही है, ये भी बड़ी डिसिप्लिन्ड और बहन जी का जो कार्डर है हर तरीके से मजबूत भी है। रही आम आदमी पार्टी की बात, कार्यकाल ठीक ठाक रहे, लेकिन अब जो मुझे दिखाई दे रहा है उसमें कई जगह लोग फेल हुए हैं, कमिटमेंट से भी फेल हुए हैं और एलिगेशन भी लगे हैं और जेल के अंदर भी हैं, जो एक अच्छा संदेश नहीं रहा समाज के साथ। केजरीवाल जी ने कल तक बहुत पुराने अगर बाइट्स उनकी उठा के देखें तो मैं बंगला नहीं लूँगा, मैं गाड़ी नहीं लूँगा, सब कुछ नहीं लूँगा। अभी तो मैं एक स्टेटमेंट पढ़ के बड़ी आहत हुआ कि इसमें 27 करोड़ रुपए इनके 4-5 साल का बंगले का मतलब मरम्मत कराने का खर्चा ही खर्चा है। तो और बहुत सारी बातें रहे हैं। तो पूरे काफ़ी दिन से मन में उथल पुथल रही भाई कहीं ना कहीं तो काम करना है, तो बहुत आंकलन किया मैंने, हर जगह किया, तो कुल मिला के मुझे बहन जी में वो सब चीज़ें दिखाई दी जो एक आर्मी अफसर में या आर्मी के काडर में होती हैं।
देखिए, ये हमारे बड़े भाई हैं और ये इतने मजबूत हैं कि जिसके कंधों पे भी हाथ रख देंगे उसकी नैया पार हो जाएगी। आज बहुजन समाज पार्टी के लिए बहुत खुशी का दिन है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये आर्मी में अफसर रहे और आर्मी में अफसर की जो लाइफ होती है और जो उसका ज़िंदगी का मकसद होता है वो देश सेवा का होता है। इस समय देश में अखंडता की कमी है, एकता की कमी है। जात पात धर्म पर लोग लड़ाई कर रहे हैं, जात और धर्म के नाम पर वोट मांग रहे हैं। इन सब चीज़ों को भुलाते हुए बहन जी का नारा है कि हम सामाजिक गठबंधन में विश्वास रखते हैं। सामाजिक गठबंधन का ये एक पहला आपने उदाहरण देखा और ऐसे आपको और भी उदाहरण देखते, देखने को मिलेंगे।
बलिया ज़िले के सहतवार थाना अंतर्गत ग्राम सभा पकहा गाँव में पति पत्नी के विवाद में पति ने पत्नी को लाठी से पीटकर हत्या कर दी। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं घटना के बाद आरोपी पति मौके से फरार हो गया है। वहीं घटना के बाद मौके पर पहुँचे अपर पुलिस अधीक्षक अनिल कुमार झा ने घटनास्थल का जायजा लेकर अधीनस्थों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं और फरार आरोपी की तलाश में पुलिस जुट गई है। आगरा में बुधवार को अचानक मौसम बदल गया। शाम को बादल छा गए और तेज आंधी की वजह से आधा दर्जन विद्युत पोल टूट गए। वहीं विद्युत पोल टूटने की वजह से 60 गाँवों की विद्युत सप्लाई बंद हो गई, जिसके बाद अब नए विद्युत पोल लगाने के कार्य में जुटे हुए हैं और साथ ही विद्युत कर्मचारी, विद्युत विभाग के अधिकारी मौके पर मौजूद है। मिली जानकारी के मुताबिक शाम तक विद्युत सप्लाई होने के आसार जताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि पापड़ी नगर फीडर के गाँव विप्रावली का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। यूपी की खबरों में फ़िलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी और अहम खबरों के लिए आप देखते रहें Prime Tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime Tv, सच साहस सरोकार।
प्रॉब्लम्स थी जो मेरे को स्टेप्स चढ़ते हुए प्रॉब्लम थी वो अब I think so is seventy percent is improved ठीक है। मेरे को एंकल में प्रॉब्लम थी एंड मेरे को कहना नसेस कहना मसल्स प्रॉब्लम थी जो मसल्स में काफ़ी पेन रहती थी जो अब की इस टाइम पर एक बार ही मैंने लिया मैं लास्ट टाइम आया था उसके बाद में अब दोबारा आया हूँ तो ऐसे सेवेंटी परसेंट is improved जो, जो कि डॉक्टर नहीं कर सका। मैंने ग, हाँ मतलब मैं गंगा राम के हॉस्पिटल के डॉक्टर से तकरीबन दो साल तक ये ट्रीटमेंट करा था कि उनको समझ ही नहीं आया ये प्रॉब्लम क्या है। दैट इज़ अब बेटर है।